बेहन जी ये है हमारी बेटी कोमल इसका साइस देखो और नाम तो देखो नमस्ते आंटी जी नमस्ते नमस्ते और बेटी ठीको हाँ जी आंटी जी हमारी कोमल बड़ी गुणी है बेहन जी घर के सारे काम बहुत ही अच्छे से करती है सिलाई कड़ाई का भी बहुत शौक है से और आपको पता है हाँ हाँ ये सब तो लड़कियों को आना ही चाहिए ये बात तब की है जब ललिता कोमल को देखने के लिए उसके घर गई थी और हुआ कुछ यूं कि पहली ही नजर में कोमल ललिता को बिलकुल पसंद नहीं आई हालंकि कोमल देखने में थी तो बहुत सुन्दर लेकिन वो थोड़ी मोटी थी बावजूद इसके ललिता के बेटे कलपेंद्र को कोमल पहली ही नजर में भागे और अपने बेटे की पसंद के आगे ललिता को जुकना पड़ा और ना चाहते हुए भी कोमल उसके घर की बहु बन गई फिर करीब दो सालों के बाद अरे कोमल कहां है कहां चली गई जी ममी जी यही हूँ अरे तु भागा मत कर कहीं गिर गिरा गई तो खुद तो टूटे की ही घर का फर्ष भी तोड़ डालेगी ठीक है ममी जी वो आपने बुलाया था मुझे हाँ मैं यह कह रही थी यह कैसी सबजी बनाई है ना इसमें नमक है और ना मसाले दो साल हो गए तुम्हें इस घर में आये हुए लेकिन अब तक तुमने हमारे तौर तरीके नहीं सीखे तुम्हारे घर में ऐसा ही बेस्वात खाना बनता था क्या ऐसा लग रहा है जैसे यह खाना किसी बिमार के लिए अस्पताल भिचवाना हो सारी ममी जी मैं आगे से खयाल रखूंगी कोमल सारा दिन पूरा दिर लगा कर घर के सारे काम करती थी लेकिन वो चाहे कितनी ही मेहनत क्यों न कर ले उसके सास ललिता हर वक्त उसे टोकती ही रहती थी और कोमल चुप चाप उसके ताने सुन लेती उस दिन भी ऐसा ही हुआ और फिर रख ले दिन ये क्या बना दिया है इतना तीखा बापरे घर के सारे मसाले जोग दिये लगता है अरे पेट खराब हो जाएगा इसे खा कर तो क्या आखिर क्या चाहती है तू आज बता ही दे मुझे सॉरी ममी जी वो मैं कल आपको खाना फीका लगा था तो मैंने आज हाँ तो आज तूने मुझसे बदला लिया है ना खाने मे तनी मिर्ची जोग कर हे मेरे भगवान अब तो कुछ कह भी नहीं सकते गजब की धीट बहु मिली है हमें कोमल की जिंदगी ऐसे ही कटी जा रही थी ललिता दिन भर उसे कोस्ती रहती और वो बेचारी अपनी साज को कभी पलट कर जवाब नहीं देती फिर एक सुबा अरे कोमल हाँ जी ममी जी ये पूरा फ्रिस खाली क्यों पड़ा है क्या भूखर्ताल कराने का इरादा है क्या ममी जी वो इन्होंने कहा था कि ये ओफिस से लोटते हुए सबजियां लेते आएंगे पर वो कल लेट हो गए थे न इसलिए सबजियां नहीं लापाए हाँ तो अगर वो लेट हो रहा था तो तू ही ले आती वैसे बे दिन भर काम ही क्या होता है सारे काम तो उल्टे सीधे ही होता है तुझसे उसमें भी सारा दिन गुजार देती है अरे मैं तो अपनी जवानी मैंसे जट से सारे काम कर दिया करती थी और किसी को शिकायत का एक मौका नहीं मिलता था जी मम्मी जी चल अब जलती जाकर बाजार से सबजी ले करा और हाँ आते हुए मेरे लिए कनार का जूस भी पैक करा लेना ठीक है मम्मी जी ललिता की सक्ती कोमल पर बढ़ती जा रही थी ललिता ये मान चुकी थी कि इस दुनिया की सबसे कामचोर बहू उसी की है हाला कि मोहले की ओरते कोमल की तारीफ ही करती थी लेकिन ललिता हर किसी से अपनी बहू की बुराई ही करती रहती थी उदर कोमल उदास मन से हाथ में थैला और कुछ पैसे लिए बाजार की तरफ बढ़ रही थी तभी उसे एक दिवार पर एक बड़ा सा पोस्टर दिखाई दिया उसने सरसरी नजर से उस पोस्टर को पढ़ना शुरू किया एक बार फिर आपकी शेहर में आयोजित करा रहा है भरत नाट्यम रित्य प्रतियोगिता प्रतिभागी की उम्र होनी चाहिए 18-65 साल के बीच और प्रतियोगिता जीतने वाले को मिलेगा एक लाग का नगत पुरसकार उस पोस्टर को पढ़ते पढ़ते कोमल की आँखों में चमक आ गई लेकिन जैसे ही उसने अगली लाइन पढ़ी उसका चेहरा फिर उदास हो गया उस पोस्टर के आखिर में लिखा था कि प्रतियोगिता में भाग लेने की फीज पांच अजार रुपे थी कोमल ने फिर पोस्टर को अंदेखा कर दिया और थैला लेकर आगे बढ़ गई फिर सबजी और अनार का जूस पैक करा कर घर चली गई फिर अगली सुबह अचानक कुछ शोर सा हुआ तो कोमल चौक कर बिस्तर से उठ गई सुबह के साड़े पांच बज रहे थी और उसकी सास ललिता के कमरे से कुछ आवाजे आ रही थी अरे ये शोर कैसा आवाज तो ममी ची के कमरे से आ रही है कोमल धीरे धीरे ललिता के कमरे के दरवाजे के पास पहुँची तभी उसे सुनाई दिया ललीता भरतनाट्यम की प्रेक्टिस कर रही थी और वो आवाज उसके पैरो पर बंधे घुंगरों से आ रही थी कोमल ललिता को भरतनाट्यम करते देख हैराण रह कहीं कियोंकि ललिता वाकई अच्छा नरित्य कर रही थी तबी कोमल की नजर पास ही रखे टेबल पर पड़ी जिसके उपर उसी डांस प्रत्योगिता का एक पैंपलिट पड़ा हुआ था जिसे देखते ही कोमल समझ गई कि उसकी सास उस प्रत्योगिता में हिस्सा ले रही है उस दिन कल पेंदर के ओफिस की छुटी थी तो दोपहर में खाने की मेच पर ममी जी वो एक बात करनी थी आपसे हाँ बोल क्या बात है ममी जी बहुत दिन हो गए माई के गए मा बाबु जी कबसे याद कर रहे हैं तो तो मैं सोच रही हूँ कि कुछ दिनों के लिए रहा हूँ उनके पास अरे लेकिन घर के काम मा घर के कामों की चिंता मत कीजिए पडोस वाले अगरवाल जी के यहाँ जो मेड आती है वो आकर हमारे घर के भी सारे काम कर दिया करेगी कलपेंद्र के सामने ललिता जादा कुछ बोल नहीं पाई और उसने कोमल को उसके माई के जाने के जाने के जाज़त दे ही थी फिर उसी शाम आपको पता है मम्मी जी बहुत अच्छा भरतनाट्यम करती है कलपेंद्र कुछ कह पाता उससे पहले ललिता वहां गई और उसने कोमल को बीच में ही टोकते हुए कहा मैं तो कई साल से भरतनाट्यम करती आ रही हूँ पता है मुझसे अच्छा भरतनाट्यम तो इस पूरे शेहर में कोई नहीं कर सकता और वैसे भी तुम क्या जानो कला क्या होती है तुम्हें तो बस खाने और सोने में महारत है ललिता की ये बात कोमल के साथ साथ कलपेंद्र को भी बुरी लगी लेकिन उन दोनों ने ही ललिता से कुछ नहीं कहा अगले दिन कलपेंद्र कोमल को उसके माय के छोड़ा है देखते ही देखते दस दिन बीद गए और दूसरी तरफ भरतनाट्यम प्रतियोगिता का फिनाली शुरू हो गया हलो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले दस दिनों से हमारी ये प्रतियोगिता जारी है और पूरे शेहर के पहले 200 कैंडिडेट्स और फिर कई लेवल्स पार करते हुए हमें मिल चुके हैं हमारे दो फाइनलिस्ट जिनके बीच आज होगा फाइनल मुकाबला खास बात ये है कि हमारी ये दोनों फाइनलिस्ट भी एक दूसरे से आज पहली बार मिलेगी आज का ये मुकाबला बहुत खास है क्योंकि आज कोई जज नहीं होगा क्योंकि आज कोई जज नहीं होगा बलकि दोनों कंटेस्टेंट परफॉर्म करेंगी और हमारे दर्शक on the spot विजेता का फैसला करेंगे तो हो जाये तैयार क्योंकि अब मैं बुलाने जा रही हूँ हमारी पहली contestant ललिता जी को जोरदार तालियों से स्वागत कीजे उनका ललिता अपने घमन में चूर इतराती हुए stage की तरफ पढ़ी उसे पूरा यकीन था कि ये प्रतियोगिता तो वही जीतेगी इसलिए उसे अपने प्रतिद्वन्दी का नाम तक जानने में कोई interest नहीं था तभी पासखड़ी host ने कहा और अब स्वागत कीजे हमारी दूसरी finalist Mrs. कोमल का एंकर के ऐसा कहते ही कोमल भरतनाट्यम की पोशाक में stage पर चली आई और उसे इस तरह वहाँ देख कर ललिता का मुझ खुला का खुला ही रह गया तभी कोमल ने आगे बढ़ कर ललिता के पैर चुए ये देख कर वहाँ हर कोई हैरान रहे गया और फिर प्रत्योगिता शुरू हो गई ललिता ने बहुत अच्छा भरतनाट्यम किया लेकिन अब बारी थी कोमल की कोमल ने पहले ही थाप में ऐसी मुद्रा बनाई और चेहरे पर ऐसे भाव दिये कि वहाँ मौजूद हर शक्स ताली बजाने लगा दर्शकों ने एक सुर में कोमल को विजेता चुन लिया और फिर और इसी के साथ ये फिनाले खत्म हुआ पर हमें अभी अभी पता चला है कि कोमल जी और ललिता जी साज बहु है माफ कीजेगा पर मैं आज आप सब के सामने कुछ कहना चाहती हूँ अब तक मैं एक बहुत अलग इंसान थी अपनी बहु को मैंने कभी अपनी बेटी नहीं माना मुझे हमेशा यही लगता रहा कि वो मेरे घर और मेरे बेटे के लायक नहीं लेकिन आज मेरा घमन चूर चूर हो गया मेरी बहु आज मुझे पर भारी पड़ी उसने साबित कर दिया कि वो मुझे से कई माईनों में बहतर है पर अच्छी बात यह है कि मेरी ख्वाईश थी यह ट्रॉफी मैं अपने साथ अपने घर ले कर जाओ और मेरी यह ख्वाईश मेरी बहु ने पूरी कर दी यह कहकर ललिता ने कोमल को गले से लगा लिया ललिता और कोमल की आँखों में खुशी के आँसू थे और पुरा हॉल तालियों की आवाज से गूंच रहा था ससूराल हर लड़की का सपना होता है और वहाँ पर बिताया पहला दिन शायद ही कोई लड़की हो जिसे यादना रहे ऐसी यह कहानी है करिश्मा की जिसका ससूराल में पहला दिन होता है नई नवेली सेहमी सिदुलहन करिश्मा सुबह तड़के पांच बजे उठ जाती है और सोचती है हाई राम सुबह के पांच बजे के और मैं अभी तक सो रही हूँ चल्दी से उठकर नहा लेती हूँ नहीं तो सब लोग क्या कहेंगे करिश्मा जल्दी से नहा कर बाहर आती है और पूजा पाट करके किचन में चली जाती है अरे अभी तो ठीक से सुबह भी नहीं हुई फिर ये किचन में से कैसी आवाजे आ रही है कहीं अपने यहां कोई चोर तो नहीं आ गया चोर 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 बेचारी करिश्मा किचन में नाश्टे की तैयारी कर रहे थी लेकिन अपनी सास का शोर शराबा सुनकर वो डर जाती है और जल्दी से बाहर आकर पूछती है चोर कहा है चोर माजी जल्दी बताईए मैं अभी डंडे से उसकी पिटाई करती हूँ किचन में किचन में चोर है वहां से तरह तरह की आवाजे आ रही है लेकिन किचन में तो मैं हूं माजी और वहां तो कोई नहीं है अच्छा फिर तो बहु तू ही होगी मैंने खटर पटर की आवाज सुनी तो मुझे लगा शादी वाले घर में कोई चोर चोरी के इरादे से घुसाया है पर बहु तू इतनी सुबह सुबह किचन में क्या कर रही है जी वो मैं नाश्ते की तयारी कर रही थी अरे इतनी जल्दी सारा दिन पड़ा है अभी ये काम तो बाद में भी हो जाएगा पहले तू जाकर आराम कर ले शादी की तयारियों में ठक गई होगी जा बेटा आज तो पहला ही दिन है जा जाकर आराम कर हाई कितनी अच्छी सास मिली है मुझे जो आराम करने के लिए कह रही है और एक मेरी मा थी जो सूरज निकला भी ना हो फिर भी सूरज कब का निकल गया आदा दिन हो गया कब उठेगी कहकर जल्दी उठा देती थी यहाँ तो सूरज निकलने के बाद भी सासुमा कह रही है सोजा सोजा करिश्मक खोश होकर अपने कमरे में निश्यन थोकर सोने चली जाती है सोते सोते उसे काफी देर हो जाती है तभी हॉल में बैठी उसकी बुआ सास और मामी सास बाते बनाने लगती हैं और कहती हैं हाई हमका इतनी दूर लखनव से सोती बहु को देखन वास्ते आवत है अरे आज कल की बहुएं तो सिर पर चड़ी रहती है हमारी तरह थोड़ी न जो ससुराल के डर से आज भी कापते हैं वही पीछे खड़ा रजत उनकी सारी बाते सुन रहा होता है अपनी बीवी की बेज़ती सुनकर वो उनकी बातों पर परदा डालते हुए कहता है रजत जल्दी से अपने कमरे में जाता है और करिश्मा को उठाते हुए कहता है करिश्मा जानू उठ जाओ बेवी जल्दी से उठकर नहा लो सब रिष्टेदार बाहर तुम्हारा इंतजार कर रहे है जी मैं तो सुबह पांच बजे उठकर ही नहा कर पूजा पाट करके नाश्टा बना लिया था लेकिन मा जी ने कहा भी सो जा इसलिए आकर सो गई हाई मेरी नई नवीली दुलन सुबह पांच बजे से उठीए तब तो तुम अभी आराम कर लो नहीं अब मेरी नीन पूरी हो चुकी है कहिए आपको कुछ कहना था क्या रजट करिश्मा को सारी बात बताता है और कहता है अब मुझे तो ये बिल्कुल भी बरदाश्ट नहीं की कोई मेरे सामने मेरी बीवी की बुराईया करे चलो अब जल्दी से तयार होकर बाहर आ जाओ सब तुम्हारा इंतजार कर रहे है इतना कहकर रजट बाहर चला गया हाई जी ये क्या हो रहा है मेरी पीट पीछे कल तक जो रिष्टेदार मुझे आशरवात दे रहे थे आज एक ही दिन में मुझे जाने बिना मेरे बारे में अपनी राय देनी भी शुरू करती फिर करिश्मा तयार होकर बाहर आ जाती है और उनसे पूछती है बुआ जी मामी जी आपने नाश्टा कर लिया हाँ बहू तुझे क्या लगा अगर तु खाना नहीं देगी तो क्या हम भूखे ही रहेंगे वैसे तुने टाइम देखा क्या हुआ है तभी वहाँ सरोज आ जाती है अरे ये बिचारी तो सुबह पांच ही बज़े उड़ गई थी नहा कर पुझा पाट करकर सबका नाश्टा इसी ने तो बनाय था वो तो काफी सुबह थी इसलिए मैंने ही कहा इसको जाकर सोने के लिए अरे दीदी बहूं को तो जितना दबा कर रखा जाये उतना ही वो काबू में रहती है अगर जरा भी धील दे दी तो फिर ये हाथ से निकल जाती है ये कैसे रिष्टेदार है बहू का आज पहला दिन है और उसे आशरवात देने की बज़ाये दबाने की बात की जा रही है मैं बहू हूँ कोई जानवर थोड़ी न जो मुझे दबाया जाए अभी करिश्मा इसी सोच में पड़ी हुई होती है कि तभी पीछे से आवाज आती है भाबी जल्दी से चलो और अपना सूटकेस खुल कर दिखाओ क्यू उसमें क्या-क्या सामाना आया हमारे लिए अहां जी, चलिए सब कमरे में अरे, कमरे में क्या चलिए? तुम अपना सूटकेस यहां ले कर आओ अरे, यहां लाने की क्या जरूरत है? करिश्मा बेटा जो जिसके नाम का है दे दो उसको अच्छा पापा ऐसा कैसे? ननत को पूरा हक है अपनी पसंद का सामान लेने का जो रिवाज है हम तो वही लेंगे हाँ हाँ जैसे तेरी मा ने तो हमें बड़ा अपनी पसंद का दिया था ना जो तू अपनी भाबी से मांग रही है अरे कैसी बात कर रही है आप? आपने तो मेरी सबसे पसंदिदा जरकन वाली साड़ी पर हाथ रख दिया था और मैं बेचारी मना भी ना कर पाई बेचारी करिश्मा भारी सूटकेस उठा कर हॉल में लाती है और जैसे उसका सूटकेस खुलता है तो उसकी पसंदिदा साड़ी उसकी नरत तान्या ले लेती है और वो बेचारी मन ही मन सोचती है हाई, ये तो मेरी फेवरेट साड़ी है अच्छा, अब मेरे निकलने का वक्त हो रहा है लेकिन सोच रही हूँ जाने से पहले एक बार नई बहु के हाथ का मीठा चकलू हाँ हाँ, जरूर बुआ जी आप बैठिये, मैं भी आप सब के लिए हलवा बना कर लाती हूँ हलवा नई भाबी, हमारे हाँ तो मीठे में बहु खीर ही बनाती है तो आपको भी वही बनानी है खीर करिश्मा की मा ने मीठे में हलवा बनाना सिखाया था वो भी उसने शादी से हफता भर पहले ही सीखा था हे भगवान, मैंने तो मा से हफता भर हलवा बनाने की ट्रेनिंग ली थी लेकिन खीर कैसे बनाते है वो तो मुझे आता ही नहीं एक काम करती हूँ जो हलवे की रेसिपी है वही खीर के लिए इस्तिमाल करती हूँ कुछ दिर बाद करिश्मा खीर लेकर आती है हम्, भुने हुए चावल की तो अच्छी खुस्बू आ रही है बस जरा दूद में चावल ठीक से मिक्स नहीं हो पाए येलो बहू तुम्हारी पहली रसोई का सगुन बुआ सोने की चेन बहू को गिफ्ट में देती है मामी सास भी उसके लिए सोने की अंगूठी लाई होती है आप सबने मेरी बहू को समझा वही हमारे ले काफी है इन सब चीजों की कोई जरूरत नहीं थी जरूरत कैसे नहीं थी दीदी ये क्या तुम्हारी ही बहू है हमारी नहीं हाँ इसकी एहमियत हमारे ले भी उतनी ही है जितनी तुम्हारे लिए बहु अब तु ठक गई होगी जा बेटा अपने कमरे में जाकर आराम कर करिश्मा उन सब के पैर छुकर कमरे में चली जाती है आज शाम को बहु के ममी पापा आने वाले हैं देखते हैं क्या लेकर आते हैं वही लाएंगे जो तुम्हारे लाये थे खाली हाती आएंगे और क्या और जो शगुन से पहले ट्रक भर कर आया था उसका क्या वो तो आपको याद नहीं चलो अब तो मैं चली अपने घर आप दोनों ननित भाबी शादी के तीस साल बाद भी लड़ती ही रहो हाँ हाँ मैं भी चलती हूँ इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है शाम को करिश्मा के माता-पिता उसके ससुरा लाते है अरे आये आये भाई साब बेंजी कैसी है सम्धन्जी आप मैं तो कब से शाम होने की राह देख रही थी कहां है मेरी लाडो वो तैयार हो रही है वैसे शाम की रा क्यों देख रही थी अब तो एक ही घर है, पहले ही आ जाती जी, वो तो है उधर करिश्मा रजट से कहती है सुनो जी, मुझे न शर्म आरी है साड़ी पहन कर ममी पापा के सामने जाने में आज तक पहनी नहीं न? ये लो सूट, मैं तुम्हारे लिलाय था इसे पहन लो, ममी से मैं बात कर लूँगा करिश्मा सूट पहन कर तयार हो जाती है और सब के सामने आ जाती है लो जी, आ गई हमारी बहू देखो तो सूट में कितनी प्यारी लग रही है बहू, तू न सूट भी पहना कर बड़ी प्यारी लगती है सूट में इसके बाद करिश्मा को सब अच्छा लगने लगता है उसकी शादी का पहला दिन उसके लिए खटा मीठा भरा रहता है लेकिन प्यार करने वाले पती, सास, ससुर और ननत पाकर वो खुश हो जाती है